हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊँगी आलू मटर की सब्ज़ी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत टेस्टी भी होती है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने लिए हैं बॉईल किए हुए आलू, इसे मैं हाथों से तोड़ रही हूँ, आप चाहे तो चाकू से मोटा कट भी कर सकते हैं। उसके बाद हमने कढ़ाई लिया, उसमें दो बड़ी चम्मच तेल डाला। तेल गर्म होने के बाद उसमें जीरा डाला। जीरे को हम हल्का ब्राउन होने देंगे। उसके बाद उसमें हम प्याज ऐड करेंगे। प्याज को मैंने यहाँ पे लंबा और मोटा कट किया है। अब इसे छः से सात मिनट मीडियम फ्लेम में तेल में फ्राई करेंगे और इसे चलाते जाएँगे ताकि ये जले ना। उसके बाद इसमें दो हरी मिर्च डालेंगे कटी हुई। उसके उसके बाद इसमें फिर मटर डालेंगे। मटर को पाँच से छः मिनट तक मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे और उसमें एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे। इससे टेस्ट अच्छा आता है ग्रेवी का। और इसे भी हम चलाते जाएँगे ताकि जले ना। उसके बाद फिर इसमें टमाटर ऐड करेंगे, टमाटर का पेस्ट बना के। और टमाटर के पेस्ट को प्याज और मटर के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे चलाते जाएँगे मीडियम फ्लेम पे सात से आठ मिनट तक। अब बारी आती है मसालों की। सबसे पहले एक छोटी चम्मच हल्दी डालेंगे, एक छोटा चम्मच धनिया और एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। और उसके बाद एक छोटी चम्मच नमक। नमक हमने पहले डाला हुआ है तो इसे स्वाद के अनुसार ही डालेंगे। बाद मसालों को अच्छे से मटर प्याज के साथ मिक्स करेंगे। ये दो मिनट लो फ्लेम में ढक के पकाएँगे। फिर उसके बाद हम आलू को इसमें डालेंगे और आलू मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से चलाएँगे ताकि ये जले ना। उसके बाद लो फ्लेम में पाँच से छः मिनट हम इसे ढक के पकाएँगे। उसके बाद उसमें एक चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे सब्ज़ी में। और उसके बाद दो ग्लास गुनगुना पानी इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से चलाएँगे और पाँच minute low to medium flame में हम पकाएँगे सब्ज़ी को। तो हमारी सब्ज़ी बन रही है।
उसके बाद सब्ज़ी पकने के बाद हम इसमें फ्रेश हरा धनिया ऐड करेंगे, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। तो हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है। आप चाहे तो थोड़ा पतला भी कर सकते हैं इसे। यहाँ पर मैंने गाढ़ी ही बनाई है। तो अब हम सब्ज़ी को सर्व करेंगे गर्मा गर्म रोटी के साथ। धन्यवाद।